हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं MS PowerPoint में प्रयोग किए जाने वाली आपकी shortcut keys के बारे में कि MS PowerPoint के अंदर कौन कौन सी shortcut keys यूज़ की जाती हैं। क्योंकि कंपटीशन में आपके बहुत से क्वेश्चंस आते हैं shortcut keys से, तो एक एक करके हम इनको देख लेते हैं कि कौन कौन सी shortcut keys आपकी PowerPoint के अंदर यूज़ की जाती हैं। हम यहाँ पे बेसिक और एडवांस दोनों टाइप की shortcut keys के बारे में देखेंगे। पहला है हमारे यहाँ पे कंट्रोल प्लस ए। तो कंट्रोल प्लस ए जो शॉर्टकट की है उसका यूज़ हम एम एस वर्ड में जो हमारी स्लाइड होती है उसके जितने भी आपके ऑब्जेक्ट्स होते हैं उन सभी को सेलेक्ट करने के लिए करते हैं। कंट्रोल प्लस बी का यूज़ हम बोल्ड के लिए करते हैं। इट मीन्स अगर हमने कोई टेक्स्ट लिखा हुआ है उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करके बोल्ड करने के लिए हम कंट्रोल प्लस बी का यूज़ कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस सी का यूज़ करते हैं हम किसी भी स्लाइड को कॉपी करने के लिए, या फिर आप किसी जो टेक्स्ट लिखा हुआ है उसको सेलेक्ट करके भी कंट्रोल प्लस सी के द्वारा उसको कॉपी कर सकते हो। तो यहाँ पे टेक्स्ट और स्लाइड दोनों को ही कॉपी करने के लिए हम कंट्रोल प्लस सी का यूज़ कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस बी का यूज़ किया जाता है कॉपी किया गया आपका जो स्लाइड है या फिर कॉपी किया गया जो आपका टेक्स्ट है उन दोनों को पेस्ट करने के लिए। कंट्रोल प्लस डी का यूज़ किया जाता है आपका जो करंट स्लाइड है उसकी डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट करने के लिए। कंट्रोल प्लस ई का यूज़ किया जाता है आपके अलाइनमेंट को सेंटर करने के लिए। एंड कंट्रोल प्लस एफ का यूज़ हम करते हैं फाइंड के लिए। कंट्रोल प्लस जी का हम यूज़ करते हैं ग्रुप आइटम्स के लिए। इट मीन्स आपने अगर कोई स्लाइड बनाई है उसमें आपने टेक्स्ट लिखे हुए हैं उन सभी को आप ग्रुप करना चाहते हो तो सबसे पहले हम उन आइटम्स को सेलेक्ट करते हैं एक साथ और फिर कंट्रोल प्लस जी का प्रयोग करके हमको क्या कर देते हैं, ग्रुप बना देते हैं उनका। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका control plus shift plus G. तो control plus shift plus G का यूज़ करते हैं हम जो हमारे ग्रुप किए गए आइटम्स हैं उनको अनग्रुप करने के लिए। नेक्स्ट है कंट्रोल प्लस एच। तो कंट्रोल प्लस एच का यूज़ करते हैं हम रिप्लेस के लिए। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस आई, इसका यूज़ किया जाता है आपका इटैलिक के लिए। मीन्स कोई भी आपका टेक्स्ट है वो सेलेक्ट किया आपने और उसको इटैलिक करने के लिए हम कंट्रोल प्लस आई का यूज़ कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस जे का यूज़ किया जाता है जस्टिफाई के लिए। कंट्रोल प्लस के का यूज़ किया जाता है हाइपर लिंक्स ऐड करने के लिए। कंट्रोल प्लस एल का यूज़ हम करते हैं अगर हमारा कोई भी सेलेक्टेड टेक्स्ट है उसके अलाइजन को हम लेफ्ट शिफ्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस एल का यूज़ करते हैं। कंट्रोल प्लस एम का यूज़ किया जाता है कोई भी आपकी जो करंट स्लाइड होती है उसके जस्ट बाद में आप एक नई स्लाइड को ऐड करना चाहते हैं तो हम क्या करते हैं कंट्रोल प्लस एम का यूज़ करते हैं। कंट्रोल प्लस एन का यूज़ किया जाता है एक न्यू प्रेजेंटेशन के लिए। कंट्रोल प्लस ओ का यूज़ किया जाता है अगर आपने पहले से कुछ प्रेजेंटेशंस बना के सेव कर रखी हैं उनको ओपन करने के लिए हम कंट्रोल प्लस ओ का यूज़ करते हैं। कंट्रोल प्लस पी का यूज़ किया जाता है प्रिंट के लिए। कंट्रोल प्लस क्यू का यूज़ करते हैं हम हमारी जो प्रेजेंटेशन है उसको क्लोज करने के लिए। कंट्रोल प्लस आर का यूज़ करते हैं हमारा जो सेलेक्टेड टेक्स्ट होता है उसका जो अलाइजन होता है उसको राइट में करने के लिए हम कंट्रोल प्लस आर का यूज़ करते हैं।
और कंट्रोल प्लस एस का यूज़ करते हैं हमारी जो प्रेजेंटेशन होती है उसको सेव करने के लिए। कंट्रोल प्लस टी इसका यूज़ किया जाता है आपका जो फॉन्ट डायलॉग बॉक्स होता है उसको ओपन करने के लिए, उसको डिस्प्ले करने के लिए हम कंट्रोल प्लस टी का यूज़ करते हैं। कंट्रोल प्लस यू का यूज़ किया जाता है अंडरलाइन के लिए और कंट्रोल प्लस बी जो कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, इसका यूज़ किया जाता है आपका कॉपी किए गया जो हमारा टेक्स्ट होता है उसको पेस्ट करने के लिए। कंट्रोल प्लस डब्ल्यू का हम यूज़ करते हैं अपनी पावर पॉइंट एप्लीकेशन जो है उसको क्लोज करने के लिए। यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होइएगा, कंट्रोल प्लस क्यू जो था वो क्या कर रहा था, पावर पॉइंट की जो प्रेजेंटेशन फाइल थी उसको बंद कर रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर कंट्रोल प्लस डब्ल्यू क्या है, पूरी आपकी जो एप्लीकेशन है पावर पॉइंट की उसको ही क्लोज कर देता है, ठीक है। कंट्रोल प्लस एक्स का यूज़ किया जाता है कट करने के लिए किसी भी सेलेक्टेड टेक्स्ट को। कंट्रोल प्लस वाई का यूज़ किया जाता है एक स्टेप आगे जाने के लिए और कंट्रोल प्लस जेड का यूज़ करते हैं हम एक स्टेप पीछे आने के लिए। कंट्रोल प्लस एफ फाइव का यूज़ करते हैं हमारी जो प्रेजेंटेशन होती है उसको रन करने के लिए। इट मीन्स आपका जो स्लाइड शो होता है उसके लिए हम करते हैं कंट्रोल प्लस एफ फाइव का यूज़। एस्केप की का हम यूज़ करते हैं अगर हमने कोई प्रेजेंटेशन रन करा रखी है, मीन्स स्लाइड शो हमारा चल रहा है, उस स्लाइड शो से एग्जिट करने के लिए हम एस्केप की का यूज़ करते हैं। शिफ्ट प्लस एफ फाइव इसका यूज़ हम करते हैं अगर हम कोई प्रेजेंटेशन बना रहे हैं और प्रेजेंटेशन के करंट पेज, जिस पेज पर हम काम कर रहे हैं, हम चाहते हैं उसी पेज से हमारा क्या हो, स्लाइड शो स्टार्ट हो जाए, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, शिफ्ट प्लस एफ फाइव का यूज़ करते हैं। और शिफ्ट प्लस एफ फाइव के द्वारा ही आपका क्या होता है, करंट पेज से आपकी जो स्लाइड शो है वो स्टार्ट हो जाता है। डिलीट की का हम यूज़ करते हैं किसी भी सेलेक्टेड टेक्स्ट, ऑब्जेक्ट या फिर स्लाइड को डिलीट करने के लिए। पेज डाउन की, इसका यूज़ हम करते हैं किसी भी नेक्स्ट स्लाइड पर जाने के लिए। पेज अप की, इसका यूज़ हम करते हैं किसी भी प्रीवियस आपकी जो स्लाइड होती है उस पर जाने के लिए। होम की का यूज़ हम करते हैं अगर हमारे पास पाँच पेजेस की कोई स्लाइड है, मीन्स कोई प्रेजेंटेशन है, तो हम चाहते हैं हम फर्स्ट पेज पर जाएं, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, होम की का यूज़ करते हैं, जो कि हमें क्या ले जाती है, हमारी जो प्रेजेंटेशन है उसके फर्स्ट पेज पर, जिसे कि हम होम पेज भी कहते हैं, उस पर लेके जाती है। अगर हमारा एंड की है, इसका अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो ये हमें क्या करती है, हमारी जो प्रेजेंटेशन होती है उसके लास्ट पेज पर जंप करने के लिए हम एंड की का यूज़ करते हैं। कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस टैब, तो ये जो आपका शॉर्टकट की है इसका यूज़ हम करते हैं अपने आउटलाइन और हमारा जो स्लाइड व्यू होता है उन दोनों के बीच में जब हम स्विच करना चाहते हैं तो हम control plus shift plus tab shortcut key का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आता है आपका control plus close square bracket, इसका यूज़ हम करते हैं किसी भी सेलेक्टेड टेक्स्ट के फॉन्ट जो साइज़ होता है उसको इंक्रीज करने के लिए। नेक्स्ट आता है आपका कंट्रोल प्लस आपका जो ओपनिंग स्क्वायर ब्रैकेट होता है वो, उसका यूज़ हम करते हैं अगर हमने कोई भी सेलेक्टेड टेक्स्ट है हमारे पास, उस सेलेक्टेड टेक्स्ट की जो फॉन्ट साइज़ है उसको डिक्रीज़ करना चाहते हैं, कम करना चाहते हैं, तो हम क्या करते हैं, कंट्रोल प्लस आपका जो क्लोज स्क्वायर ब्रैकेट होता है उसका यूज़ करते हैं।
नेक्स्ट आता है आपका shift plus F three. Shift plus F three का यूज़ हम करते हैं किसी भी सेलेक्टेड जो आपका टेक्स्ट होता है उसके केस को चेंज करने के लिए। केस का मतलब अपर केस से लोअर केस में करने के लिए या फिर लोअर केस से अपर केस में हम उसको चेंज करना चाहते हैं तो हम क्या करते हैं, सेलेक्टेड जो हमारा टेक्स्ट होता है उसके साथ में shift plus F three का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है आपका alt plus shift plus left arrow key. इस शॉर्टकट की का यूज़ हम करते हैं जब हम किसी भी पैराग्राफ को प्रमोट करना चाहते हैं, तो हम क्या करते हैं, उस पैराग्राफ को सेलेक्ट करते हैं और साथ में alt plus shift plus left arrow key का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आता है आपका alt plus shift plus right arrow key. इसका यूज़ हम करते हैं किसी भी सेलेक्टेड पैराग्राफ को डिमोट करने के लिए। नेक्स्ट आता है आपका alt plus shift plus up arrow key. इसका यूज़ हम करते हैं किसी भी सेलेक्टेड पैराग्राफ को ऊपर की साइड में शिफ्ट करने के लिए। नेक्स्ट आता है आपका alt plus shift plus down arrow key. इसका यूज़ हम करते हैं किसी भी सेलेक्टेड पैराग्राफ को नीचे की साइड में शिफ्ट करने के लिए। नेक्स्ट आता है आपका control plus shift plus C. इस शॉर्टकट की का यूज़ करते हैं हम अगर हमारे पास कोई भी शेप है, उस शेप के ऊपर हमने कोई भी फॉर्मेटिंग कर रखी है, कोई भी स्टाइलिंग ऐड कर रखी है, तो उस कंडीशन में उसको कॉपी करने के लिए, उसकी फॉर्मेटिंग को कॉपी करने के लिए हम control plus shift plus C का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है आपका control plus shift plus B. इस शॉर्टकट की का यूज़ हम तब करते हैं जब हमने किसी भी फॉर्मेटिंग को कॉपी कर रखा होता है, उसको पेस्ट करने के लिए हम control plus shift plus B shortcut key का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आता है आपका बी। तो बी का यूज़ हम तब करते हैं जब अगर हम कोई प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, उस टाइम पे हम लोग ये चाहते हैं कि हमारा क्या है, एक ब्लैक स्क्रीन हमें दिखाई दे, तो उस कंडीशन में हम बी का यूज़ करते हैं। अगर हम बी कीबोर्ड से टाइप करते हैं तो हमारा क्या होता है, एक ब्लैक पेपर या फिर आप ये कह सकते हो एक ब्लैक स्क्रीन हमारे सामने डिस्प्ले हो जाती है। दोबारा से अगर आप बी को प्रेस करते हो तो आप वापस अपनी प्रेजेंटेशन पे पहुंच जाते हो। नेक्स्ट आता है आपका डब्लू। तो डब्लू भी इसी तरीके से काम करता है। जब हम अपनी प्रेजेंटेशन को रन कर रहे होते हैं तो उस कंडीशन में हमें एक वाइट स्क्रीन लेके आनी होती है, तब हम क्या करते हैं, डब्लू का यूज़ करते हैं। और जैसे ही दोबारा से हम डब्लू को प्रेस करेंगे तो वापस हम अपनी प्रेजेंटेशन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट आता है आपका एन। तो एन का यूज़ हम तब करते हैं जब हम अपनी प्रेजेंटेशन दे रहे होते हैं और हमें अगली स्लाइड पर जंप करना होता है, तो नेक्स्ट स्लाइड के लिए हम एन को प्रेस करते हैं। नेक्स्ट आता है आपका पी। पी का यूज़ हम तब करते हैं जब हम कोई प्रेजेंटेशन दे रहे हैं और हमें क्या करना है, प्रीवियस स्लाइड पे मूव करना है, प्रीवियस स्लाइड पे हमें जाना है, तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, कीबोर्ड से पी प्रेस करते हैं। नेक्स्ट आता है आपका F1। तो F1 जो है माइक्रोसॉफ्ट की जितनी भी आपकी एप्लीकेशंस हैं उन सभी में सेम काम करता है। इसका यूज़ हम, हम करते हैं हेल्प के लिए। नेक्स्ट आता है आपका F7। तो F7 का यूज़ किया जाता है किसी भी सेलेक्टेड जो आपका टेक्स्ट होता है उसकी स्पेलिंग्स को चेक करने के लिए। नेक्स्ट आता है आपका F12। तो F12 का यूज़ हम करते हैं सेव एज जो हमारा होता है उसके डायलॉग बॉक्स को ओपन करने के लिए। नेक्स्ट आता है आपका control plus alt plus shift plus B. तो इसका यूज़ किया जाता है मोशन के लिए। नेक्स्ट आपका control plus alt plus one. इसका यूज़ हम हम करते हैं जो हमारी प्रेजेंटेशन होती है उसके सभी पेजेस को ग्रिड व्यू में देखने के लिए।
नेक्स्ट आता है आपका control plus alt plus M. इसका यूज़ हम करते हैं कमेंट को ऐड करने के लिए अपनी प्रेजेंटेशन में। अगर हमें कोई कमेंट ऐड करना है तो हम control plus alt plus M का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है आपका control plus alt plus shift plus I. इसका यूज़ हम करते हैं एक्सप्लोर के लिए। नेक्स्ट आता है आपका control plus shift plus Y. इसका यूज़ हम करते हैं डिक्शनरी को ओपन करने के लिए। नेक्स्ट आता है control plus shift plus S. इसका यूज़ हम करते हैं कोई भी वॉइस टाइप स्पीकर नोट्स के लिए। मीन्स वॉइस टाइप का कोई भी आपको नोट लगाना है वहाँ पर, तो आप क्या करेंगे, control plus shift plus S का यूज़ करेंगे।